हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं karela ka bharwa recipe एकदम नए तरीके से। जी हाँ फ्रेंड्स, आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत मज़ेदार ये वीडियो होने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने करेली ले लिया है, एक केजी के लगभग है। उसके बाद करेली को धो लेना है और धोने के बाद बीच में से कटिंग कर लेना है। ये देखिए हमने कटिंग कर कर रेडी कर लिया है। फिर एक बार और करेले को जो है धो लेते हैं। तो यहाँ पे हमने धोकर रेडी कर लिया है। अब कढ़ाई में ऐड कर दिया है करेली। अब इसमें डाल देना है आपको पानी, स्वाद अनुसार नमक और हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद इसको कवर करके उबाल लेना है। जब करेली अच्छे से उबल जाएंगे फिर आपको एक प्लेट में निकाल लेना है। ये देखिए, और ठंडे होने के बाद चम्मच की सहायता से ऐसे निकाल लेना है। इसमें का बीज जो है देखिए कितना आराम से निकल गया है और कितना इजी तरीके से ये भरवा करेली सच में बता रही हूँ फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, आप ज़रूर बनाइएगा। तो गर्मा गर्म तेल में जो है करेले को फ्राई कर लेना है, एकदम गोल्डन ब्राउन कलर फ्राई कर लेना है ताकि इसका करवाहट जो है ख़त्म हो जाए। फिर इसका मसाला बनाकर तैयार कर लेना है। इसका मसाला बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है मिक्सर जार। इसमें ऐड कर देना है प्याज, हरी मिर्च, लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा जीरा और पीस कर रेडी कर लेना है। उसके बाद हमने कढ़ाई में डाल दिया है थोड़ा सा सरसों का ऑयल। इसमें जीरा, मेथी, एक सूखी लाल मिर्च और दो तेजपत्ते और ये पीसी हुई प्याज का पेस्ट डाल देना है। तो तो इसे अच्छे से चला लेना है और चलाने के बाद इसमें डाल देना है एक चम्मच धनिया पाउडर का मसाला, स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर और एक चम्मच गरम मसाले। और इन सारे मसाले को अच्छे से मीडियम फ्लेम पे पका लेना है जब तक कि मसाले सूख ना जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मसाले जो है पक भी गए हैं और इसमें का पानी जो है सूख गया है। और फटाफट क्या करेंगे, ऐसे चम्मच के पीछे वाले हिस्से से आपको भर लेना है। तो यहाँ पे देखिए कितने आराम से जो है हमने भरना स्टार्ट कर दिया है। उसी तरीके से आपको सारे करेले जो है भरकर तैयार कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे हमने सारे करेलियाँ जो है ऐसे ही भरकर तैयार कर लिया। ये देखिए, और ये करेले जो है भरने में भी बहुत ज़्यादा आसान रहते हैं। और इसमें का मसाला जो है देखिए कितने अच्छे से इसमें पूरा पैक हो गया है, बाहर बिल्कुल नहीं लगे हैं करेले में। तो आप भी फ्रेंड्स इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। तो थोड़े से तेल में जो है करेले को थोड़ा हम फ्राई कर लेते हैं ताकि जो है मसाले के साथ ये गोल्डन ब्राउन हो जाए और करेले पे थोड़ा सा लेयर आ जाए, मतलब कि ये कुरकुरे जैसे हो जाए तो खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स। तो इसे हमने जो है तीन से चार मिनट के लिए इसे हाई आंच पे पकाया हुआ है। बीच बीच में आंच आपको कम कर देना है, नहीं तो ये जलने लगेंगे। हल्के सुनहरे होने तक इसे अच्छे से पकाना है ताकि जो है गोल्डन ब्राउन एक लेयर आ जाए मसाले का।
इसके ऊपर। तो ये देखिए अच्छे से लेयर आ गया है और करेला जो है हमारा bharwa recipe एकदम से बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हर रोज़ मेरे चैनल से आपको नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक लिए bye bye, tata, see you, thanks.